तो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डीएलएफ लिमिटेड शेयर के बारे में। अब स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं और साथ ही साथ इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट्स हैं वो भी बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टॉक के लिए टारगेट्स देख लेते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो स्टॉक आ चुका है अभी अपने सपोर्ट जोन के सपोर्ट जोन के पास। सपोर्ट जोन कौन सा है? ये सेवन फोर्टी एट रुपीज़ का प्राइस यहाँ पे इसके लिए सपोर्ट का प्राइस होने वाला है। अभी प्राइस देखें तो यहाँ पे चल रहा है सेवन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का, यानी अभी यहाँ से ये थोड़ा सा और फॉल करके सेवन फोर्टी एट रुपीज़ तक अगर आता है और इस एरिया के अराउंड अगर ग्रीन कैंडल बनती है कल के दिन में, तो फिर हमारे लिए यहाँ पे बाइंग आ सकती है। और अगर ऐसा होता है तो जो नियरेस्ट टारगेट हमें देखने को मिलेगा वो होगा यहाँ पे हमारा एट हंड्रेड टेन रुपीज़ का। ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। कंडीशन मैंने आपको बस ये बता दिया कि यहाँ पे ग्रीन कैंडल बननी चाहिए seven forty eight, seven fifty rupees के अराउंड, तभी आपको यहाँ पे फिर एट हंड्रेड टेन रुपीज़ तक का मूव देखने को मिलेगा। अभी मैंने अप साइड का बता दिया, बट डाउन साइड में अगर सेवन फोर्टी एट का लेवल अगर ब्रेक हो जाता है, अगर ये सेवन फोर्टी एट का लेवल यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाता, क्लोजिंग दे देता है इस प्राइस के नीचे, तो फिर आप समझ के चलना अब स्टॉक में करेक्शन और आ सकती है। और कहाँ तक आ सकती है उसके लिए हमें जो पहला टारगेट देखने को मिलेगा वो होगा हमारा यहाँ पे सेवन हंड्रेड रुपीज़ का। आप लगा के चलो कि यहाँ पे आपको पहला टारगेट देखने को मिलेगा। ये अभी लेवल्स इसके अंदर निकल के आ रहे हैं फिलहाल के लिए। अब बात कर लेते हैं इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट्स हैं। सबसे पहले रेवेन्यू की बात कर लेते हैं। रेवेन्यू जो एस्टिमेट करा जा रहा है यहाँ पे थर्टीन नाइन्टी नाइन करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू एस्टिमेट करा जा रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो सिक्स फोर्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट एस्टिमेट करा जा रहा है। और उसी के साथ साथ अर्निंग पर शेयर का जो एस्टिमेट है वो है यहाँ पे थ्री रुपीज़ का। तो ये फिगर्स यहाँ पे एस्टिमेट करी जा रही है मार्केट की तरफ से। अब देखना है कि जब क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आज अनाउंस होते हैं तो वहाँ पे हमें क्या ये क्या ये एस्टिमेट्स बीट होते हुए देखने को मिलते हैं या फिर नहीं मिलते। तो उसके लिए बने रहना चैनल पर, जैसे रिजल्ट्स आएंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।